हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं अपने चैनल पे आप सबका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ Shambhavi Mudra क्या है, इनके क्या फ़ायदे हैं। आज मैं Shambhavi Mudra के बारे में आपसे बात कर रही हूँ। Shambhavi Mudra के कई फ़ायदे हैं। ये बहुत ही बहुत ही बेहतरीन मुद्रा है। आपके ध्यान, ज्ञान, बुद्धि को बढ़ाने के लिए, आपके मन को शांत करने के लिए, मानसिक बीमारियों को दूर करने के लिए, आपके अंदर की शक्तियों को जगाने के लिए बहुत ही बेहतरीन मुद्रा है, जिसे हम Shambhavi Mudra बोलते हैं। Shambhavi Mudra बोलते हैं। इनके अनुभव बहुत ही बेहतरीन होते हैं। अब आपको करना क्या है, आपको आराम से रिलैक्स होकर ध्यान मुद्रा में बैठ जाना है। जिस तरह हमारे बुद्ध भगवान ज्ञान मुद्रा में बैठते हैं, उसी प्रकार आप भी ध्यान मुद्रा में या कह लीजिए ज्ञान मुद्रा में बैठ जाइए। फिर आप अपने कमर को बिल्कुल सीधा रखें और अपने गर्दन को हल्का सा ऊपर उठा लें। अब आपको आईब्रो के बीच यानी कि सेंटर में आपको ध्यान करना है। पूरी तरह दोनों आईब्रोज के बीच पे फोकस करना है। जहाँ हमारा थर्ड आई होता है वहाँ आपको फोकस करना है। जब आप अपने दोनों आँखों को ऊपर करते हुए दोनों आईब्रोज के बीच में ध्यान लगाते हैं तो फिर उसके बाद आपको सांसों को धीरे-धीरे लेना है। इस वक्त आपको महसूस करना है कि जब आप सांस लेते हो उस वक्त आपको महसूस ये भी करना है कि आप सांस ले रहे हो वो आपके दोनों आईब्रोज के बीच यानी थर्ड आई में जा रही है। इस वक्त आपको ऐसा ही महसूस करना है। कुछ देर तक आप करें, फिर आप थोड़ी देर बाद अपने माथे पर महसूस करेंगे कि धीरे-धीरे भारी होने लगे लगा, धीरे-धीरे भारी होने लगा। जो भारीपन है कुछ समय के लिए है, ये जो भारीपन है कुछ समय के लिए है।
आप धीरे धीरे आपको इसकी आदत हो जाएगी। अगर आप Shambhavi Mudra करते हैं, अगर ये लगातार करते हैं तो आपको ये आदत हो जाएगी। इसका असर जो है कम हो जाएगा, फिर ये बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा। जब आप Shambhavi Mudra पर ध्यान लगाकर बैठते हैं, शुरू में आपको थोड़ा पेन होगा, शुरू में थोड़ा पेन होगा थर्ड आई पर, दोनों आईब्रोज के बीच में थोड़ा सा पेन होगा, पर आपको धीरे धीरे बहुत ही आनंद मिलना शुरू हो जाएगा। लेकिन इस वक्त आपके जो भी इष्ट देवी देवता हैं या जो भी गुरु हैं, जो भी ईश्वर हैं, आपके जो भी गुरु हैं, आपको इस वक्त उनको ध्यान लगाकर अपने थर्ड आई पर फोकस करना है। अगर आपके गुरु नहीं भी हैं तो आपको फोकस दोनों आईब्रोज के बीच में ही करना है, वहाँ ध्यान लगाना है। अगर आपको ज़्यादा टाइम तक नहीं करना है तो शुरू शुरू में बस पाँच मिनट तक कीजिए। पाँच मिनट से आप शुरू कर सकते हैं और धीरे धीरे आप इनका टाइम बढ़ा भी सकते हैं। लेकिन आप जितनी बार सांस ले रहे हैं, जब आप Shambhavi Mudra में बैठते हैं, आप जितनी बार सांस ले रहे हैं, आप उतनी बार आपको फील करना है कि आपकी सांस जो है थर्ड आई पे जा रही है। ये कंटिन्यू फोकस आपको थर्ड आई पर यानी दोनों आईब्रोज के बीच में करना है। इस वक्त आपको कुछ सेकंड के लिए सांस को रोकना है। कुछ देर के लिए, कुछ सेकंड के लिए आपको सांस को रोकना है। आपके लिए यहाँ थोड़ा अच्छा होगा और फिर धीरे धीरे सांस को छोड़ना है, यानी कि ब्रीदिंग एक्सरसाइज जैसे होते हैं उसी प्रकार से आपको थोड़ी देर सांस को रोकना है और फिर धीरे से छोड़ना है।
अगर आप पाँच से दस मिनट तक भी करते हैं तो आपको इसी प्रकार से अपने सांसों पर भी ध्यान रखना है। अगर आपकी कोई इच्छा है या फिर कोई आपका, आपको किसी से, ईश्वर से, इष्ट से बात करनी है तो आपको Shambhavi Mudra में बैठकर अपने बातों को ब्रह्मांड तक, ईश्वर तक आप पहुँचा सकते हैं। Shambhavi Mudra में बहुत शक्ति है। आप यूनिवर्स से, ईश्वर से, एंजल से, दिव्य शक्ति से कनेक्ट हो सकते हैं, आप बात कर सकते हैं। Shambhavi Mudra को लगातार करते हैं तो दो से चार दिनों में इसका रिजल्ट आपको मिलने लगेगा। अगर आप ये मुद्रा दो से चार दिनों में करते हैं तो आपको रिजल्ट दो से चार दिनों में मिलना शुरू हो जाएगा, लेकिन लंबे समय तक नहीं कीजिए। ये जो मुद्रा है लंबे समय तक आप मत कीजिए। अगर आपको अच्छा लग रहा है, आनंद आ रहा है, तो आप इसका अभ्यास धीरे-धीरे बढ़ा सकते हैं। अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप ध्यान मुद्रा का समय धीरे-धीरे बढ़ा सकते हैं। दस से बीस मिनट, बीस से पच्चीस मिनट, पच्चीस मिनट से तीस मिनट तक आप इसे बढ़ा सकते हैं। अगर आपको आनंद आ रहा है और आपको इसमें बहुत अच्छा फील हो रहा है और अच्छा सा ज्ञान प्राप्त हो रहा है तो आप इसे अपना टाइम बढ़ा सकते हैं। आपकी खुद की क्षमता होनी चाहिए कि हम कितना टाइम दे सकते हैं, कितने टाइम तक हम ध्यान लगा सकते हैं, ये आपके ऊपर निर्भर करता है। अगर आपको सर दर्द ज़्यादा होने लगे तो आप कुछ समय के लिए छोड़ दें। ये बहुत ही शक्तिशाली पावरफुल मुद्रा है। आपके थर्ड आई को एक्टिवेट करने के लिए बहुत ही पावरफुल मुद्रा है। अगर आपका थर्ड आई एक्टिवेट होता है तो आप में ठहराव आने लगता है। अगर आपका थर्ड आई एक्टिवेट होता है तो आप में ठहराव आने लगता है। अपने विचारों पे, अपने आप पे आप काबू पाने लगते हो। अपने विचारों पे, अपने आप पे काबू पाने लगते हो। इस मुद्रा में आपको अच्छे अच्छे विचार आने लगेंगे, जैसे मैं बहुत खूबसूरत हूँ, मैं बहुत पावरफुल हूँ, मैं कॉन्फिडेंट हूँ, दिन पर दिन दिन पर दिन ये कॉन्फिडेंट आपका बढ़ता जाएगा और आपको आनंद मिलने लगेगा। इसमें शक्ति बढ़ने लगती है। इन बातों को आप फोकस करना, जैसे मैं बहुत खूबसूरत हूँ, मैं बहुत पावरफुल हूँ, मैं बहुत शक्तिशाली हूँ, मेरी शक्ति बढ़ रही है, मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है, दिन पर दिन मैं बढ़ता चला जा रहा हूँ, मेरी शक्ति बढ़ रही है और इन बातों को फोकस करना है। इस वक्त आपको इन बातों पर फोकस करना है, मन ही मन में इन बातों को रिपीट करना है, दोहराना है और फोकस थर्ड आई पर ही करना है। Shambhavi Mudra थोड़े समय के लिए ही इस्तेमाल करें, थोड़े दिनों में ही आपकी थर्ड आई एक्टिवेट हो जाएगी, इसका पावर बढ़ जाएगा। आप अपने थर्ड आई का पावर से आप दूसरों की मन की बातों को जानने लगोगे, पहचानने लगोगे पहचानने लगोगे। Shambhavi Mudra बहुत ही बेहतरीन मुद्रा है। अगर आपको कोई इंट्यूशन काम नहीं कर रहा है, आपका कोई ऐसी पावर आपको अंदर से नहीं फील हो रही है, तो प्लीज़ आप Shambhavi Mudra पर फोकस कीजिए। ज़्यादा नहीं, बस पाँच मिनट तक आप कर कर देखिए, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अगर आपको इसमें आनंद लग रहा है, बेहतरीन दिख रहा है, तो आप इसे पाँच से दस मिनट तक बढ़ा सकते हैं। और प्लीज़ लगातार आप ना करें, कुछ समय के लिए करें। अगर आपको आनंद आ रहा है तो प्लीज़ इसे आप धीरे धीरे करके आप इसे बढ़ा सकते हैं। अगर ये मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। So thank you so much.